Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा, चटपटा और स्पाइसी पालक का कटलेट। इससे पहले मैंने पालक की कई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर किया और आप लोगों ने काफ़ी पसंद भी किया हुआ है। उम्मीद है आपको जो है पालक का कटलेट भी बहुत पसंद आएगा। आप लोग अपने घर पे बना करके ट्राई ज़रूर करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आप लोगों को ऐसी ही रेसिपी मिलती रहे। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है लगभग 50 ग्राम मूंगफली। तो मूंगफली आप कम ज़्यादा कर सकते हो। एक बड़े से बाउल में हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर रहे हैं और उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी प्याज। तो एक प्याज को मैंने जो है ना बड़े बड़े टुकड़े में चॉप करके लिया हुआ है। साथ में हम लोग यहाँ पर डालेंगे तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप कटलेट थोड़ा स्पाइसी पसंद करते हो तो मिर्च का यूज़ ज़्यादा कर सकते हो। साथ में आधा चम्मच ऐड करेंगे साबुत जीरा। साथ में हम लोग डाल देंगे एक चम्मच सूखी धनिया। उसके बाद हम लोग उसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मेरे पास यहाँ पर पेस्ट था इसलिए मैं पेस्ट का यूज़ कर रही हूँ। आप लहसुन की कलियाँ और एक टुकड़ा अदरक यूज़ कर सकते हैं। फिर जो है ना हम लोग इसे ग्राइंड कर लेंगे हल्का दरदरा। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया हुआ और इस बाउल में हम सभी चीज़ को मिक्स करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है पालक। पालक को हम अच्छी तरह से पहले वॉश करेंगे ताकि जो भी धूल मिट्टी हो निकल जाए और फिर बारीक चॉप कर लेंगे। फिर हम लोग इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर चावल का आटा। चावल का आटा डाल देने से ना बहुत ही कुरकुरा और क्रिस्पी आपका कटलेट बन करके तैयार होता है। उसके बाद इसमें हम लोग ऐड करेंगे यहाँ पर बेसन। तो मैंने हाफ कप चावल का आटा लिया था, हाफ कप बेसन ऐड करेंगे। आप कम ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हो। उसके बाद जो है इसमें हम लोग डाल देंगे बॉयल किया हुआ आलू। तो मैंने यहाँ पर दो आलू लिया हुआ है। आलू को बॉयल करके छिलका उतार लेंगे और फिर मैश करके यूज़ करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर आलू को ग्रेट भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे मूंगफली, प्याज वगैरह जो हमने लिया हुआ था ना, सभी चीज़ों को हमने हल्का दरदरा ग्राइंड किया हुआ है। दरदरा ग्राइंड करते हैं ना तो जो खड़े मसाले हमने डाला है ना, इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़िया आता है और साथ में मूंगफली का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है जब हल्का दरदरा रहता है तो। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सिर्फ कलर के लिए हम लोग यहाँ पर ऐड कर रहे हैं हल्दी पाउडर, बिल्कुल ऑप्शनल है। साथ में आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे जिससे कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट और खुशबू आ जाएगी। साथ में आधा चम्मच जीरा पाउडर भी ऐड कर देंगे हम लोग। और उसके बाद खट्टा फ्लेवर के लिए इसमें हम लोग ऐड कर देते हैं नींबू का रस। आप नींबू की रस की जगह पर जो है ना चाहो तो थोड़ा सा दही यूज़ कर सकते हो या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो।
तो सभी चीज़ों को बढ़िया से हम लोग मिक्स करेंगे। और मैं यहाँ पर कुछ भूल रही हूँ, क्योंकि भूल रही हूँ मैं यहाँ पर नमक। तो नमक यहाँ पर हम लोग डाल देंगे। नमक मैंने एक चम्मच का यूज़ किया हुआ है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने स्वाद के अनुसार। तो ये बढ़िया से सभी चीज़ हो गया है मिक्स, यानी हमारा जो है कटलेट का जो डो है वो रेडी हो गया है। तो सबसे पहले हम लोग अपने हाथ को साफ़ कर लेंगे और हाथ में लगाएंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। उसके बाद जो डो है इसमें से थोड़ा सा हम लोग डो लेंगे, पहले गोल गोल करेंगे और उसके बाद जो है थोड़ा सा हल्का लंबा कर देंगे, जैसे सिलेंडर आकार का कटलेट होता है ना, वैसा ही हम लोग बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है कटलेट बनाने का। आप देख पा रहे हो मैं कैसे बना रही हूँ, ऐसे ही आपको सारे कटलेट जो है ना बना करके तैयार कर लेना है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं कटलेट को फ्राई करने के लिए। अगर आप चाहो तो इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्राई करने के लिए ऑयल रख दीजिए गर्म होने के लिए, फ्लेम मीडियम रखिएगा। जब आपका ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए फिर हम कटलेट को डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो आप चाहो तो एक बार में फ्राई कर सकते हो या फिर दो बार में कटलेट को फ्राई कर लें। कटलेट डालने के बाद जो है ना हम लोग एक मिनट तक टच नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप तुरंत अलट पलट करने लगते हो ना तो फिर वो जो है ना गीला गीला सा हल्का रहता है तो उसका शेप ख़राब हो जाता है। चार पाँच मिनट बाद आप जो है ना देखोगे कि कटलेट का कलर चेंज हो गया है, कटलेट बढ़िया से फ्राई हो गया है। तो हम लोग इसे एक जाली वाली छन्नी में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है ना हमारे कटलेट के साथ ना आए। उसके बाद जो है इस कटलेट को हम लोग गर्मा गर्म अपनी मनपसंद चटनी के साथ, चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करेंगे ताकि ऐसी ही रेसिपी आप लोगों को मिलती रहे।